सीटेट की सर्टिफिकेट की वैलिडिटी लाइफ लॉन्ग है। बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि uh, जो सीटेट का सर्टिफिकेट है वो हमारा वैलिड है या नहीं है, हमने तो 2011 में एग्जाम दिया था, 12 में दिया था। तो मैं आप सभी को बता दूं कि जो आपने 2011 के बाद से अब तक जितने भी सीटेट के एग्जाम जिसने भी जो भी दिया है उन सभी का जो सर्टिफिकेट है वो वैलिड है। सर्टिफिकेट की वैलिडिटी लाइफ लॉन्ग है। तो बिल्कुल भी परेशान ना हो ये सोचकर कि हमारा सर्टिफिकेट वैलिड है या नहीं है। तो सभी का सर्टिफिकेट वैलिड है। ये ना सोचे कि अब जो एग्जाम दे रहे हैं आगे से सर्टिफिकेट वैलिड होगा, नहीं, अब तक जिसने जो भी सीटेट का एग्जाम दिया सभी का सर्टिफिकेट वैलिड है। अगर आप क्वालिफाइड हैं सीटेट, मतलब आपकी सिक्सटी परसेंट है, आप जनरल कैटेगरी से हैं, मतलब अनरिजर्व कैटेगरी से हैं, तो आपको सिक्सटी परसेंट चाहिए, यानी कि ninety percent out of one ninety number out of one fifty. और जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसके लिए एटी टू पॉइंट समथिंग यानी फिफ्टी फाइव परसेंट, राइट। तो ये तो बात क्वालिफाइंग मार्क्स की हुई कि इतने पे आप क्वालिफाइड होंगे सीटेट एग्जाम। बात करें नेक्स्ट सीटेट एग्जाम की तो जल्दी ही आपको सीटेट देखने को मिलेगा, फॉर्म फिलअप होंगे और आपको अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। मैं भी अभी क्लासेस स्टार्ट कराऊंगी मंडे से, तो आप लोगों को प्रीवियस ईयर करने हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने हैं, रिपीटेड जो भी अब तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे हैं वो सभी करने हैं, ठीक है। तो मैं इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चंस अपनी वीडियो में कराती हूँ। तो जिन्होंने भी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें, राइट। और ऐसी ही अपडेट आप सभी को मिलती रहेंगी हमारे चैनल पे, तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। So THANKS FOR WATCHING.